मुख्यमंत्रियों की श्रृंखला में आज की कहानी है HimachalPradesh के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। कुछ पिक्चर और आप लोग देख लीजिए। ये आप देखेंगे इनका परिवार है, इनकी पत्नी है, आप देखेंगे इनकी दोनों बेटियां हैं, यहां आप लोग देख सकते हैं। और इनका संबंध कहां से है? HimachalPradesh से। और HimachalPradesh की बात करें तो आप देखेंगे शिमला इसकी राजधानी है और दूसरी राजधानी धर्मशाला है, शीतकालीन राजधानी। और इसे आप देखते हैं कि राज्य के रूप में दर्जा मिला था 25 जनवरी 1971 में। और यहाँ विधानसभा में अड़सठ सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें हैं, लोकसभा में चार सीटें हैं। पचपन हजार छह सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर में आपका HimachalPradesh फैला हुआ है। HimachalPradesh की सीमा लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड से लगती है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा चाइना से लगती है। किससे लगती है? चाइना से लगती है। सुखविंदर सिंह सुक्खू इनका पूरा नाम है। इनका जन्म होता है 27 मार्च 1964 में। इनका जन्म हुआ था नादौन, HimachalPradesh में। और इनकी पत्नी का नाम कमलेश ठाकुर है। इनकी शिक्षा की बात करें तो राजकीय उच्च विद्यालय कसुमपट्टी शिमला से हुई है। और विश्वविद्यालय की बात करें तो डिग्री कॉलेज संजौली, HimachalPradesh विश्वविद्यालय शिमला से इन्होंने शिक्षा ली हुई है। विधि में स्नातक किए हुए हैं कानून में, और राजनीति विज्ञान में इन्होंने मास्टर ऑफ आर्ट्स किया हुआ है। तो काफी पढ़े लिखे हैं। राजनीतिक दल की बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए हैं। और कांग्रेस की अगर हम लोग बात करें तो एक पुराना राजनीतिक दल है। 28 दिसंबर 1885 में इस पार्टी की स्थापना हुई थी और पहले देश की आज़ादी के लिए एक संगठन के रूप में स्थापना की गई थी। बाद में आप देखते हैं कि यही एक राजनीतिक पार्टी बन गई थी। और इसके पहले अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी। और इसके संस्थापक थे ए ओ ह्यूम। अगर हम लोग इनकी पॉलिटिकल जर्नी की बात करें, राजनीतिक यात्रा, राजनीतिक सफर देखें तो आप देखेंगे कि उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ पंचानवे तक ये एन एस यू आई के प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं। कौन? Sukhram Sukhu, N S U I के। अब आप लोग कहोगे कि ये क्या है? नेशनल स्टूडेंट ऑफ यूनियन है ये, ठीक है, कांग्रेस से जुड़ा हुआ है। उन्नीस सौ अंठानवे में, उन्नीस सौ अंठानवे से 2008 तक भारतीय राष्ट्रीय युवा कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं।
फिर आप देखिए उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ संतानवे तक शिमला नगर निगम के पार्षद रहे। उन्नीस सौ संतानवे से दो हज़ार दो तक शिमला नगर निगम के पार्षद के रूप में पुनः निर्वाचित हुए। दो हज़ार तीन में राज्य विधानसभा के लिए निर्वाचित हुए। और देखिए विधानसभा की अगर हम लोग बात करें ना, तो अगर आपको विधानसभा का चुनाव लड़ना है, विधायक बनना है, तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र कोई निर्धारित नहीं की, कभी तक आप लोग चुनाव लड़ सकते हैं। और इसका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। और ये चुनाव करवा तो कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त थे। 2007 में इन्होंने राज्य विधानसभा के लिए पुनः निर्वाचित हुए। 2007 से 2012 मुख्य सचेतक कांग्रेस विधायक दल के रहे। 2017 में तेरहवीं विधानसभा के लिए पुनः निर्वाचित हुए और 2017 में सार्वजनिक उपक्रमों और विशेष अधिकारों और व्यवसाय सलाहकार समिति के सदस्य के रूप में नामित हुए। 2013 से 2019 तक HimachalPradesh कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष रहे। और 2022 में आप देखिए HimachalPradesh विधानसभा चुनाव 2022 में नादौन निर्वाचन क्षेत्र से इन्होंने सीट जीती और विधायक बने। और आप देखें 2022 में ही इन्होंने sukhvinder singh sukhu मुख्यमंत्री बन गए, मुख्यमंत्री का पद संभाला। तो ये कहानी एक शॉर्ट biography आप लोग कह सकते हैं कि सुखराम सुख sukhvinder singh sukhu की है। और भी किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी हुआ करे तो उसका नाम आप लोग बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे।